उत्तर प्रदेश सरकार ने नई लिस्ट जारी की है। ताजमहल टूरिस्ट की सूची में है ही नहीं। सरकार का मानना है कि ताजमहल ना हमारी संस्कृति में नहीं है। वैसे बात तो सही कह रही है, लेकिन जनाब हम कहते हैं कि और भी कई चीजें हैं जो हमारी संस्कृति में नहीं है, उन्हें भी बाहर कर दो। सबसे पहले तो जनाब रेलवे को मंत्रालय की लिस्ट से हटाओ। ये अंग्रेजों ने रेलवे इसीलिए ईजाद किया था ताकि कोई भी हिंदुस्तानी अगर बगावत करे तो ये अंग्रेज फटाफट ट्रेन से उस जगह पर पहुंच जाए। अब ऐसी चीज पर हम अरबों रुपए खर्च करें, सही लगता है? नहीं बताओ, सही लगता है क्या? नहीं ना। और उसके बाद ये राष्ट्रपति भवन को भी बंद कर देना चाहिए, ताला लगा देना चाहिए। अंग्रेजों ने राष्ट्रपति भवन क्यों बनाया? क्यों बनाया? ताकि उनके गवर्नर जनरल वहां बैठ के हम हिंदुस्तानियों पर हुकूमत चला सके। अब जनाब ऐसी जगह पर हमारे राष्ट्रपति रहे हैं, छी, शर्म आनी चाहिए जनाब, बिल्कुल शर्म आ जानी चाहिए। और ये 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 जो ये अकबर बीरबल वाले चुटकुले हैं ना, इनको भी बैन कर देना चाहिए। इन इन चुटकुलों में क्या है बताओ, क्या है इन चुटकुलों में? एक विदेशी राजा एक हिंदुस्तानी को हमेशा दबाता रहता है, हमेशा दबाता रहता है, और बेचारा वो हिंदुस्तानी उस राजा को हंसाने के लिए, हंसाने के लिए चुटकुले सुनाता रहता है, है? जुल्म की इंतहा है, जुल्म की इंतहा। हाँ। और ये सारे चुटकुलों के बाद वो जो लाल किला है ना, वो लाल किला, लाल किले को भी बंद कर देना चाहिए। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आजादी का भाषण उस लाल किले से देते हैं। मियां एक बात बताओ, गुलामी के प्रतीक से आजादी का भाषण सही लगता है? छी, हद हो गई मियां, हद हो गई।
अरे ओ बतंगड़ के बादशाह, बिरयानी तैयार है, अपनी तशरीफ ले आओ।
बेगम बिरयानी फेंक दो, फेंक दो बिरयानी और साबूदाने की खिचड़ी बना दो।
हाय, तुम्हारा दिमाग फिर से सटक गया क्या?
बिल्कुल नहीं सटका है, ये हमारी रीत रिवाज नहीं है, ये हमारी संस्कृति नहीं है। साबूदाने की खिचड़ी बनाओ। और आप, आप भी अपनी लिस्ट तैयार कर लो। राम राम।